Hello friends, welcome to model school Rajgarh. दोस्तों, जनरल नॉलेज बहुत ही इम्पोर्टेंट है और जब हम जनरल नॉलेज की बात करते हैं तो जो कॉमन सेंस से रिलेटेड जनरल नॉलेज है दोस्तों वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। कभी-कभी कॉमन सेंस से या कॉमन जो क्वेश्चन होते हैं वो हमें गलत हो जाते हैं क्योंकि हम कभी उधर ध्यान नहीं देते हैं। तो ये जो प्रश्न है सामान्य ज्ञान के, वो खंड शिक्षा अधिकारी परीक्षा वर्ष 2019 को दृष्टिगत रखते हुए कॉमन क्वेश्चन फ्रेम किए गए हैं जो दोस्तों आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने जा रहे हैं। तो आते हैं दोस्तों बिना देर किए उन कॉमन क्वेश्चंस पे। दोस्तों आपके सामने क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन ये है कि मांसपेशियों में किस अम्ल के एकत्रित होने से थकावट आ जाती है। जो हमारी मसल्स होती हैं उसमें कौन सा अम्ल आ जाता है कि थकावट दोस्तों आ जाती है। तो दोस्तों लैक्टिक एसिड उसे बोलते हैं। लैक्टिक अम्ल जब मसल्स में इकट्ठे हो जाते हैं तो हमें लेथार्जिक फीलिंग आती है। दूसरा क्वेश्चन है, अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो दोस्तों अंगूर में टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। तीसरा क्वेश्चन है, कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो दोस्तों ऑन्कोलॉजी बोलते हैं। कैंसर जो डिजीज है उसको स्टडी करने का जो साइंस है उसको ऑन्कोलॉजी बोलते हैं। मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है? तो दोस्तों जो ह्यूमन बॉडी है उसमें सबसे लंबी जो कोशिका है दोस्तों वो तंत्रिका कोशिका है। आगे चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव, दांत मुख्य रूप से किस पदार्थ के बने होते हैं? तो दोस्तों दांत जो है वो डेंटाइन के बने होते हैं। किस जंतु की आकृति पैर के चप्पल के समान होती है? तो जो जंतु है, जो एनिमल है दोस्तों, वो पैरामीशियम है, वो पैर के चप्पल के समान उसकी आकृति होती है। केचुए की कितनी आँखें होती हैं? तो दोस्तों केचुए की एक भी आँख नहीं होती है। गाजर किस विटामिन का समृद्ध स्रोत है? तो दोस्तों गाजर जो होती है उसमें विटामिन ए प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। निम्न में से किस पदार्थ में प्रोटीन नहीं पाया जाता है? तो राइस जो हम खाते हैं, चावल दोस्तों, उसमें प्रोटीन बिल्कुल नहीं होता है। आगे चलते हैं, मानव का मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? मानव का जो ह्यूमन ब्रेन है दोस्तों वो 1350 ग्राम का होता है। आगे चलते हैं दोस्तों, प्रश्न आपके सामने है कि रक्त में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? तो रक्त में जो ब्लड है दोस्तों उसमें लोहा पाया जाता है। किण्वन यानी फर्मेंटेशन का उदाहरण क्या है? दूध का खट्टा होना, खाने की ब्रेड का बनना, गीले आटे का खट्टा होना, ये सब किण्वन की प्रक्रिया का उदाहरण है। निम्न में से कौन सा आहार मानव शरीर में नए ऊतकों की वृद्धि के लिए पोषक तत्व प्रदान करता है? तो जो आहार है दोस्तों, पनीर या प्रोटीन, ये क्या करता है कि शरीर में नए टिश्यू के ग्रोथ के लिए क्या करता है, नरिशमेंट का काम करता है। जो भी अगर आप पनीर खा रहे हैं या प्रोटीन युक्त चीज़ें ले रहे हैं तो उसका जैसे पल्सेस, पल्सेस जो होते हैं दोस्तों, वो दाल जो होता है उस वो प्रोटीन का रिच सोर्स होता है। सोयाबीन है, पल्सेस हैं और ये पनीर, ये जो है मानव शरीर में जो नए टिश्यूज़ होते हैं उसकी वृद्धि के लिए बहुत अच्छे जो है स्रोत होते हैं। आगे चलते निम्न में से कौन एक उड़ने वाली छिपकली है? तो ड्रैको जो है ये उड़ने वाली छिपकली है। छिपकली ज़्यादातर आपको दीवालों पे दिख जाएंगी, लेकिन ये ड्रैको जो है ये उड़ती है। आगे चलते हैं, घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? तो दोस्तों किंग कोबरा, जिसको नागराज बोलते हैं, ये एक ऐसा सांप होता है जो कि अपना आशियाना यानी घोंसला खुद बनाता है। भारत में पाई जाने वाली सबसे बड़ी मछली कौन सी है? तो व्हेल मछली, जो ब्लू व्हेल होती है, वो सबसे बड़ी मछली होती है। दालें किसका एक अच्छा स्रोत होती हैं? दालें दोस्तों प्रोटीन का एक अच्छा स्रोत होती हैं। बात करते हैं अठारहवें प्रश्न पे, देसी घी में से सुगंध क्यों आती है? तो डाई एसिटिल के कारण। एक्चुअली ये जो महक आती है वो एक केमिकल होता है जो घी में, वो डाई एसिटिल होता है, उसी की वजह से उसमें महक आती है। इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण अधिक होता है? लाल रंग का। आगे चलते हैं दोस्तों, टेलीविजन का आविष्कार किसने किया? जेएल बेयर्ड ने टेलीविजन का आविष्कार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, हीरा चमकदार क्यों दिखाई देता है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन या सामूहिक आंतरिक परावर्तन के कारण हीरा चमकदार दिखाई देता है। गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? मीथेन पाया जाता है दोस्तों। दूध की शुद्धता का मापन किस यंत्र से किया जाता है? लैक्टोमीटर से। पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला धातु तत्व कौन सा है? तो पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा जो धातु तत्व पाया जाता है वो एल्युमिनियम है। मोती मुख्य रूप से किस पदार्थ का बना होता है? तो मोती मुख्य रूप से कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में ऑक्सीजन पाया जाता है। किस प्रकार के ऊतक शरीर के सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं? एपिथीलियम ऊतक जो है वो शरीर के लिए क्या करते हैं? प्रोटेक्शन का काम करते हैं, सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं। मनुष्य ने सर्वप्रथम किस जंतु को अपना पालतू बनाया? सर्वप्रथम दोस्तों कुत्ता, चूंकि कुत्ता एक बहुत ही फेथफुल एनिमल होता है, स्वामी भक्त होता है, तो मनुष्य ने सर्वप्रथम इसी जानवर को डोमेस्टिक एनिमल के रूप में अपनाया। किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया? तो डेवी ने बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया। आगे चलते हैं दोस्तों, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सूचना का अधिकार, राइट टू इंफॉर्मेशन लागू करने वाला पहला राज्य दोस्तों कौन है? तमिलनाडु। सेवा का अधिकार लागू करने वाला पहला राज्य राजस्थान। पंचायती राज आरंभ करने वाला पहला राज्य दोस्तों राजस्थान। संस्कृत को देववाणी अमृतवाणी संस्कृत को राजकीय भाषा का दर्जा देने वाला राज्य दोस्तों उत्तराखंड। मूल्य वर्धित यानी वैट कर लागू करने वाला पहला राज्य हरियाणा। भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य पूरे देश में सबसे पहले भाषा के आधार पर on the basis of language कौन सा राज्य पहला गठित हुआ? वो दोस्तों है आंध्र प्रदेश। विश्व बैंक को कार्बन क्रेडिट बेचने वाला पहला राज्य हिमाचल प्रदेश। पूर्ण साक्षरता प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य केरल। प्लास्टिक बैग यानी पॉलीथीन की जो बैग है जो पर्यावरण के लिए दूषक का काम करती है, उसको प्रतिबंधित करने वाला देश का पहला राज्य हिमाचल प्रदेश। वह राज्य जहां पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू हुआ दोस्तों पंजाब। मृतकों की गणना करने वाला पहला राज्य, कितने राज्य में लोग डेथ किनकी कितने लोगों को हो चुकी है, मृत मृत व्यक्ति की गणना करने वाला राज्य कर्नाटक। विशेष बाघ बल गठित करने वाला भारत का पहला राज्य कर्नाटक। भूमि सेना गठित करने वाला भारत का पहला राज्य Uttar Pradesh. Mid day meal यानी प्राथमिक विद्यालयों में जो छः से चौदह वर्ष के बच्चे पढ़ते हैं प्राइमरी और अपर प्राइमरी स्कूल में, वहाँ दोस्तों मध्याह्न भोजन योजना चलती है। और ये मध्याह्न भोजन योजना सुप्रीम कोर्ट के आदेश से शुरू हुई। लेकिन ये कौन सा भारत का पहला राज्य है जहाँ से ये शुरू हुई? तो ये भारत का राज्य दोस्तों है तमिलनाडु। तमिलनाडु से ये व्यवस्था शुरू हुई और वहाँ से सफल होने के बाद पूरे भारत भर में इसको लागू किया गया। आगे चलते हैं दोस्तों, तो यही प्रश्न फिर से रिपीट हो रहे हैं, एक आध दो प्रश्न, कोई बात नहीं, फिर से आप लर्न कर लो। भूमि सेना गठित करने वाला पहला राज्य Uttar Pradesh, mid day meal प्रारंभ करने वाला पहला राज्य तमिलनाडु, महिला बैंक स्थापित करने वाला पहला राज्य महाराष्ट्र यानी मुंबई। ये एक ऐसा राज्य है जहाँ पे महिलाओं का अपना खुद का बैंक है, यानी महिलाएं ही वहाँ पे ट्रांसैक्शन करती हैं, महिलाएं ही पूरा स्टाफ होता है, महिलाएं ही मैनेजर होती हैं। तो ये महिला बैंक है, इसको शुरू करने वाला पहला राज्य है महाराष्ट्र यानी मुंबई। रोजगार गारंटी योजना शुरू करने वाला पहला राज्य महाराष्ट्र। राष्ट्रीय रोजगार गारंटी कार्यक्रम नरेगा लागू करने वाला पहला राज्य आंध्र प्रदेश, 2 फरवरी 2006 बंदलापल्ली से दोस्तों ये शुरू हुआ। खाद्य सुरक्षा कार्यक्रम लागू करने वाला पहला राज्य छत्तीसगढ़। मानव विकास रिपोर्ट जारी करने वाला देश का पहला राज्य मध्य प्रदेश। आगे चलते हैं दोस्तों, अब आते हैं वालमार्ट के संस्थापक कौन है? सैम वॉल्टन। पेटीएम ये जो है पेमेंट बैंक है और इसके थ्रू पेमेंट किया जाता है। तो पेटीएम के संस्थापक श्री विजय शेखर शर्मा जी हैं। गूगल जो कि एक कॉमन वर्ड हो गया है सभी के लिए, गूगल के संस्थापक दोस्तों कौन है? लैरी पेज और सर्फ ब्रिन। माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक कौन है? Bill Gates, Paul Allen. WhatsApp, WhatsApp हम लोग यूज़ करते हैं डेली के जीवन में, तो व्हाट्सएप के संस्थापक हैं Brian Acton, Jan Koum. Amazon के संस्थापक दोस्तों जेफ बेजोस हैं और ये दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति हैं। इसके बाद आपके बिल गेट्स आते हैं सेकंड पोजीशन पे, और इंडिया के इंडिया के रिलायंस कंपनी के जो मालिक हैं मुकेश अंबानी, वो तेरहवें स्थान पे जाते हैं पूरे वर्ल्ड में। लेकिन जेफ बेजोस अमेजन के मालिक हैं, ये नंबर वन पे हैं, टॉप पे हैं, सबसे रिचेस्ट पर्सन है वर्ल्ड में। फ्लिपकार्ट के संस्थापक कौन है? सचिन बंसल और बिन्नी बंसल। फ्लिपकार्ट भी दोस्तों कंपनी है, ऑनलाइन कंपनी।
याहू के संस्थापक David Filo, Jerry Yang. Apple के संस्थापक, एप्पल जो है मोबाइल है और इसके संस्थापक स्टीव जॉब्स हैं। विकिपीडिया के संस्थापक जिमी वेल्स हैं। मोटोरोला कंपनी के जो मालिक हैं पॉल एंड जोम्स गैबलिन हैं। फेसबुक के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग हैं। अली बाबा के संस्थापक जैक मा हैं। आगे चलते हैं दोस्तों। नोकिया कंपनी है, इसके संस्थापक नोकिया दोस्तों फिनलैंड की कंपनी है। फिनलैंड की कैपिटल आप सभी जानते हैं हेलसिंकी है। तो वहाँ के ये नोकिया के जो कंपनी है इसके संस्थापक हैं फ्रेडरिक आइडेस्टेम आइडेस आइडेस्टेम लियो मैकलिन। और रिलायंस, जिसका अभी मैं बता रहा था कि इसके जो मालिक धीरू भाई अंबानी शुरू में रहे, उनके सुपुत्र हैं मुकेश अंबानी, वो तेरहवें पोजीशन पे हैं दुनिया के सबसे अमीर व्यक्तियों में। ईबे के संस्थापक कौन है? पियरे ओमिडयार। और ट्विटर के संस्थापक जैक डॉर्सी। इंस्टाग्राम सब सोशल साइट्स हैं, इंस्टाग्राम के संस्थापक Kevin Systrom, Mike Krieger. YouTube दोस्तों बहुत बड़ी बात है, ये वीडियो आपका यूट्यूब पे ही अपलोड होने जा रहा है। तो यूट्यूब के संस्थापक जावेद कैरिमिस्टी चेन हैं। स्काइप के संस्थापक दोस्तों निकलास जेन स्टॉम जेन्यूस फ्रीज हैं। और टेस्ला के संस्थापक एलोन मस्क हैं। इंटेल के संस्थापक गार्डन मूरे हैं। सैमसंग के संस्थापक ली ली बाइचुंग ली बाइचुंग हैं और जियोमी के संस्थापक ली जून हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये तो रहा पूरा का पूरा वीडियो। आपको ये कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, चैनल पे कमेंट करना, इसे अपने जैसे दोस्तों के बीच में शेयर करना। इसमें से एक आध प्रश्न दोस्तों आ सकता है, इसलिए आप बिल्कुल इसको सुने और आप इसको हृदयगम कर लें। तो दोस्तों ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना। लेकिन अगर आप मॉडल स्कूल राजगढ़ के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.